अस्सलाम students, this is Ibrahim. CFAP two corporate law के बारे में बच्चों का परसेप्शन क्या है, नॉर्मली क्या परसेप्शन है? देखें, परसेप्शन ये है कि सर काफ़ी लेंदी सब्जेक्ट है, एक्सट्रीमली लेंदी सब्जेक्ट है, ठीक है। uh, इसके अलावा कॉम्प्लेक्सिटीज़ इस सब्जेक्ट के अंदर बहुत ज़्यादा हैं। तीसरा सबसे बड़ा मसला इंटरप्रिटेशन का है, और चूँकि लेंदी सिलेबस है तो ये सिलेबस आपस में जब लिंक्ड होता है तो थोड़ा सा बच्चों को दुश्वारियाँ इसमें पेश आती हैं। आखिरी चूँकि ओपन बुक पॉलिसी, तो चीज़ें याद नहीं करनी है, चीज़ें अप्लाई करनी है, तो इंटरप्रिटेशन और ड्राफ्टिंग यहाँ पे बहुत ज़्यादा मैटर करती है यहाँ पे। तो देखिए यार, इसका सॉल्यूशन क्या है? सॉल्यूशन बड़ा क्लियर है। जो ये बातें मैंने आपसे करी हैं, जो बच्चों का परसेप्शन है, ये जो चार पांच चीज़ों की वजह से इनको ये CFAP two corporate law मुश्किल लगता है, ये सब्जेक्ट एक इंटरेस्टिंग कैसे बन सकता है, थोड़ा सा एनालाइज करते हैं हम कोर्स को। पहला मसला क्या है बच्चे का? पहला मसला ये है कि यार काफ़ी लेंथी सब्जेक्ट है। तो आइए देखते हैं कि लेंथी सब्जेक्ट है क्यों, ठीक है। आ, हमारा पूरा CFAP two corporate law, company law नहीं, कॉर्पोरेट law हमारा चार एरियाज़ के ऊपर बाइफर्केट होता है, चार ग्रेड्स हैं इसकी। एक तरफ हमारे पास ग्रेड ए है, आ, जिसके अंदर क्या है, पूरा का पूरा कंपनीज एक्ट है, साढ़े चार सौ सेक्शंस कंपनीज एक्ट के हैं, कुछ बारह रेगुलेशंस, डायरेक्टर्स के ऊपर रेगुलेशंस, रिलेटेड पार्टीज़ के ऊपर रेगुलेशंस, शेयर्स के ऊपर रेगुलेशंस, ये सारी डिविडेंड के ऊपर रेगुलेशंस, ये बारह रेगुलेशंस ऐसी जो कि आपके सिलेबस का पार्ट है। इसके अलावा कुछ रूल्स भी हैं, और सिर्फ कंपनीज एक्ट इटसेल्फ कोई कानून नहीं है, सिक्योरिटीज़ एक्ट भी है, रूल बुक भी है, पी एस एक्स की रूल बुक भी है, जिसके एक दो चैप्टर हमारे सिलेबस का पार्ट है। एक बहुत ही लेंदी एरिया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली icap ने जो इसकी वेटेज रखी हुई है वो 35 से 45 मार्क्स की रखी हुई है, और इसमें से भी एक दो एरिया में से हर टाइम में लाजमी सवाल आता है, लाइक शेयर्स के ऊपर लाजमी सवाल आता है। तो सबसे जो लेंदी एरिया है जिसकी वजह से बच्चा कहता है कि सर बहुत लेंदी है, उसकी वेटेज सिर्फ 35 टू 45 मार्क्स तक की है। तो सर बाकी सिलेबस क्या है? जब सारा ही सिलेबस यही है तो बाकी सिलेबस क्या है? बाकी सिलेबस इस इन ग्रेड ए के कंपैरेटिवली में बहुत ही कम है, लेस देन 50% है इन सिलेबस का, लेकिन इसकी वेटेज आपकी 60-65 मार्क्स तक चली जाती है। हमारे पास सेकंड जो ग्रेड है प्यारे बच्चों, वो ग्रेड बी है, ठीक है। ग्रेड बी में हमारे पास मेडिएशन, आर्बिट्रेशन के सिर्फ 15 सेक्शंस हैं, कुछ एक्ट हैं और कुछ रेगुलेशन है, और वो भी बड़े लिमिटेड हैं और बड़े आसान हैं। आए कि आपने लाजमी 10 से 15 मार्क्स का यहाँ पे सवाल पूछना है और हार्डली 10 से 15 घंटे में ये सिलेबस हो जाता है हमारा। इसके बाद हमारे पास ग्रेड सी है जो कि स्पेशलाइज कॉर्पोरेट लॉज हैं। स्पेशलाइज कॉर्पोरेट law में हमारे पास कुछ स्पेशलाइज इंडस्ट्रीज हैं, कुछ स्पेशलाइज बिजनेस हैं, like NBFC rules and regulation, insurance और बैंकिंग ऑर्डिनेंस। ये तीन स्पेशलाइज सेक्टर है हमारे ऊपर, तो इन तीनों के ऊपर एक स्पेशलाइज कानून है, ये भी आपके सिलेबस का पार्ट है और बहुत ही लिमिटेड पार्ट है। 10 से 15 मार्क्स इसकी वेटेज है और इन तीन एरियाज को अगर आप कवर कर लें 10 से 15 मार्क्स आपके मजीद कवर्ड हो जाएंगे। तो आप समझने की कोशिश करिएगा, 10-15 सेक्शन ऊपर वाले ग्रेड बी में से कर लिए, कुछ हमने सेक्शन की कुछ रेगुलेशंस हमने यहाँ से कर ली, 30 मार्क्स हमारे कवर्ड हो रहे हैं। और एक तरफ वो जो पूरा कंपनीज एक्ट के साढ़े चार सौ सेक्शंस, बारह regulation, rules, P S X rule book, वो सारे एरियाज को। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ग्रेड डी जो अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर 5 से 6 कानून है हमारे पास, code of corporate governance, public sector rules, electronic fund transfer, Anti money laundering, competition act और फॉरेन एक्सचेंज मैनुअल, ये छः कानून हमारे सिलेबस का पार्ट है और इसके बड़े लिमिटेड एरियाज हमारे सिलेबस का पार्ट हैं, कंप्लीट पार्ट नहीं है। और जब इन एरियाज को अगर हम देखें, icap ने इसकी वेटेज थर्टी मार्क्स रखी हुई है, तो इसका मतलब है ग्रेड बी से, ग्रेड सी से और ग्रेड डी से हमारे पास साठ से पैंसठ नंबर का पेपर लाजमी icap ने पूछना है और पैंतीस से चालीस नंबर का पेपर icap ने नॉर्मली ग्रेड ए से पूछना है, जो कि बहुत ही लेंथी है। तो ये जो हमारा मसला था, जो परसेप्शन था कि जी काफ़ी लेंथी सब्जेक्ट है सर, कंपैरेटिवली अब ये लेंथी सब्जेक्ट हमें आसान लगने लगेगा, समराइज लगने लगेगा अगर हम अपनी मेहनत को थोड़ा सा वहाँ पे कर लें। और ये जो एरियाज मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ग्रेड बी, ग्रेड सी और ग्रेड डी की, ये 40 टू 50 आवर्स, 60 आवर्स में आपकी तैयारी कंप्लीट हो सकती है। और ये वो एरियाज़ हैं जिसके ऊपर आप माशाल्लाह फर्म में भी काम कर रहे होते हैं। देखें, अगर आप बैंक का audit करते हैं, बैंकिंग ऑर्डिनेंस पढ़े बगैर आप audit कर ही नहीं सकते, सही है। और बैंकिंग ऑर्डिनेंस में बेतहाशा सेक्शंस हैं, आपके कोर्स में बड़े लिमिटेड सेक्शन है, दस से बारह सेक्शंस हैं। इसी तरीके से हम सब म्यूचुअल फंड्स में म्यूचुअल फंड्स का audit करते हैं, एएमसीज का audit करते हैं, और जब हम इनका audit करते हैं तो हम एनबीएफसी रूल्स के ऊपर भी ग्रिप होती है, हमारी एनबीएफसी रेगुलेशन के ऊपर भी ग्रिप होती है। हम पूरे एनबीएफसी रूल्स एंड रेगुलेशन को देखते हैं। सिलेबस में आपके बहुत ही लिमिटेड रूल्स एंड रेगुलेशन आपके सिलेबस का पार्ट है। इसी तरीके से हमारे पास जब आप इंशाल्लाह फर्म में जाएंगे या फर्म में जा चुके हैं आप, चार महीने भी आपको नहीं होते और आप किसी लिस्टेड कंपनी का कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस करते हैं, कोई सीनियर या सुपरवाइजर जॉब इंचार्ज थोड़ी कर रहा होता है, एक जूनियर या सेमी सीनियर लेवल पर बंदा कर रहा होता है, तो एक कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस आप खुद बैठ के पार्टनर को रिव्यू भी करवा देते हैं और पार्टनर को साइन भी करवा देते हैं, ये भी हमारे सिलेबस का पार्ट है। इसी तरीके से आप किसी पब्लिक सेक्टर कंपनी का audit कर रहे हैं तो पब्लिक सेक्टर रूल्स भी। तो ये अगर आप एरियाज़ को देखेंगे तो ये वो एरियाज़ है इसके ऊपर आप फर्म में काम भी कर रहे हैं, इसको हम जल्दी पढ़ भी लेंगे, पहले पढ़ भी लेंगे तो हमारे पास सिक्सटी से सिक्सटी फाइव मार्क्स तक की एरिया कवरेज हमारी अच्छी कवर्ड हो जाएगी। और ये जो मुश्किल सब्जेक्ट हमें लगता है ये कंपेरेटिवली आसान लगेगा और फिर मैं अपने बाकी सब्जेक्ट्स पर भी एक प्रॉपर टाइम दे सकता हूँ। सेकंड चीज़, यस, कॉम्प्लेक्सिटी है, लिंकिंग है। देखें तो इसका सॉल्यूशन क्या है। लाइक फॉर एग्जांपल छोटी सी एग्जांपल डिस्कस करता हूँ। सिर्फ एक शेयर्स है ना बच्चों, सिर्फ शेयर्स, तो शेयर्स के ऊपर कंपनीज एक्ट भी अप्लाई होता है, शेयर्स के ऊपर सिक्योरिटीज एक्ट भी अप्लाई होता है, शेयर्स के ऊपर पीएसएक्स रूल बुक भी अप्लाई होती है, शेयर्स के ऊपर हमारे पास पब्लिक ऑफरिंग रेगुलेशन भी अप्लाई होती है। फिर आप मजीद अगर शेयर्स इशू करने जा रहे हैं तो फर्दर इशू ऑफ शेयर्स भी रेगुलेशन अप्लाई होगी, और वो शेयर्स आपने अगर प्रीमियम पे देना है तो अलग रेगुलेशन अप्लाई होगी, डिस्काउंट पे देना है अलग कानून अप्लाई होंगे। अगर आपने पब्लिक को शेयर्स ऑफर करने ही नहीं है तो प्राइवेट प्लेसमेंट भी अप्लाई हो जाएगी। आपने शेयर्स एम्प्लॉय को ऑफर करना है उसके ऊपर कुछ कानून है। तो इस तरीके से अगर आप चीज़ों को एनालाइज करें तो इतनी ज़्यादा जब एरियाज़ होते हैं, जब तक किसी भी रेगुलेशन और एक्ट का या रूल्स का आपको स्कोप नहीं पता होगा, कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क नहीं पता होगा, आपके लिए हमेशा मुश्किलात पेश आएंगी कि किस तरीके से आपने पेपर में कौन सा law लिखना है। law पढ़ना एक आसान चीज़ है, लेकिन law के जब आप कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क पर काम करेंगे या ये काम करेंगे, इस law का स्कोप ये है, ये इन एरियाज़ के ऊपर अप्लाई होगा और इन एरियाज़ के ऊपर अप्लाई नहीं होगा। तो जब आप इस तरीके से इस माइंडसेट से इंशाल्लाह पढ़ेंगे तो आपको बड़ी आसानी रहेगी पेपर में पिक करने के लिए और चीज़ों को समेटने में भी और चीज़ों को समराइज़ करने में भी। चौथा सबसे बड़ा मसला इस सब्जेक्ट में देखें ड्राफ्टिंग का है और इंटरप्रिटेशन का है। तो मैंने जितने भी हैंडआउट्स हैं, ये जो लिंकिंग वाला मसला भी है, जो कॉम्प्लेक्सिटी वाला मसला भी है, तो मैंने कोशिश ये करी है कि मैंने अच्छा खासा टाइम इसमें इन्वेस्ट किया है। और जो मेरे हैंडआउट्स अगर आप देखेंगे, एक कानून अगर हम पढ़ रहे हैं तो प्रीवियस कौन सा ऐसा कानून है जिसकी बेसिस पे ये कानून बना है और इस कानून के बाद और मज़ीद कितने कानून हैं जो इसके साथ लिंक्ड हैं। तो ये जितनी भी लिंकिंग है ये मैंने हैंड आउट पे अपने कर दी है ताकि बच्चे का टाइम सेव हो। ये जिसको लेंथी सब्जेक्ट लगता है इसका एक रीज़न ये है कि ये एक चीज़ पढ़ने जाता है और उसको आपस में जब कंपेयर करता है या लिंक करता है उसका एक अच्छा खासा टाइम उसमें कंज्यूम होता है। ये सारे काम मैंने उसको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कर दिए हैं। Code of corporate governance, public sector rules आपको आइडिया है, लेकिन जहाँ ये दोनों आपस में एक कंपनी पे अप्लाई हो जाएंगे तो फिर किसकी माननी चाहिए किसकी नहीं माननी चाहिए, कहाँ पे डिफरेंसेस आ रहे हैं कहाँ पे डिफरेंसेस नहीं आ रहे, ये सारी चीज़ें ऑलरेडी हैंडआउट्स के अंदर कंप्लीट हैं एक अच्छे स्ट्रक्चर के साथ। तो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि बच्चे का अच्छा खासा टाइम सेव कर लेगी कि हाँ यार। और अगेन बात वो है कि अगर आपके साथ मैं कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क डिस्कस करूंगा लॉज के और उसकी लॉजिक आपको बताऊंगा तो आपके लिए बड़ा आसान हो जाएगा खुद समेटना कि हाँ यार ये चीज़ें इस तरीके से ही लिंक्ड होती है, कोई रॉकेट साइंस इतनी ज़्यादा नहीं है इसके अंदर। आखिरी चीज़ इंटरप्रिटेशन, तो जितने भी ऐसे सेक्शन हैं जिसमें इंटरप्रिटेशन का मसला है, चाहे वो कोरम के सेक्शन हो चाहे वो वोटिंग के सेक्शन हो, जहाँ पे भी आपको इंटरप्रिटेशन का मसला आ रहा होगा, हैंडआउट के अंदर इलस्ट्रेशंस ऑलरेडी आ रही होंगी ताकि आपको ये ना सोचना पड़े और वो इलस्ट्रेशन में जो हम कंक्लूड कर रहे होंगे कि आंसर ये है, उसके पीछे भी एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल भी मौजूद होगी, कोई ना कोई केस स्टडी मौजूद होगी या कोई ना कोई कोर्ट का लीगल ओपिनियन मौजूद होगा जिसके बेसिस पर हम ये सारे मैटर्स को कंक्लूड कर रहे होंगे। इससे आपका टाइम सेव हो जाएगा कि हैंडआउट के अंदर आपको ए टू जेड सारी चीज़ें मिल जाएंगी। रही बात ड्राफ्टिंग की, तो मेरे जितने भी आंसर्स हैं वहाँ पे मैंने कानून लिखा है कि जी कानून ये कहता है, because open book policy में आपको रेफर करना होगा और इस कानून के तहत रखते हुए आपने किस तरीके से चीज़ों को ड्राफ्ट करना है, कौन सी चीज़ लिखनी है कौन सी चीज़ नहीं लिखनी, एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ सिनेरियो के अंदर क्या ये कानून अप्लाई होगा भी या नहीं होगा। तो सिर्फ इसके अंदर आंसर नहीं होगा, बाकायदा तौर पर पूरी कमेंट्री होगी। आ, तो इंशाल्लाह इंतज़ार रहेगा आपका। Best of luck, thank you so much.